नमस्कार दोस्तों में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम सीखेंगे ओ और आउ के मात्रा से बनने वाले से जितने भी सबनते हैं उन rename कुछ सब्दि लिखा है जिसके माद्रे से हम सीखेंगे ओ और आओ के मात्रा से बनने वाले सब्द को कैसे पढ़ सकते हैं और कैसे लिख सकते हैं अगर ये वीडियो आपको पसंद आये तो इसको लाइक करिए और अगर चैनल पर नए आये हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए ताकि इसी प्रकार के इनफॉर्मेटिव जब ओका मंत्रा लगा रेका तो ओ पढ़ेंगे बाद में जैसे चापार ओका मंत्रा है तो चो कापार ओका मंत्रा है तो को लापार ओका मंत्रा है तो लो देखिए चा कापी ओका मंत्रा को रे चकोर भापी ओका मंत्रा भो रे भोर घान घापी ओका मंत्रा घो रे घन घोर ऐसे अलग-अलग पढ़े भी सकते हैं आप गन फिर घण घोर लापे ओक मंत्रा Allो प्रामल को मुल परकार से आपो ओक का मत्रा पढ़ सकते हैं अब इधर एंधर में लिग दिया है तो ओक ओक मात्र देखिये भापे आउ के मंत्रा भाव रापे आउ के मंत्रा भाव रापे आउ के मंत्रा ना भाव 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 ना तो यहां पर देख लीजिए अगर कहीं पर ओ का मांतर लगा है तो उसके बाद में उपढ़ेंगे जैसे कापे लगा है तो को पढ़ेंगे कापे अगर ओ का मांतर लगा है काओ तो लिखना देखिये अगर जैसे किसी ने कहा कि लिखो चाव राः सुनाई दे रहा है तो हम चापे ओ का मांतर लगा है तो जैसे देखिए चापे आओ का मांत्रा अब हो गया चौ फिर रहा मुखुल रहा बड़ा तो आ का मांत्रा फिर हापे भी आ का मांत्रा अभी यह हो गया चौ रहा जैसे अगर किसी ने कहा कि लिखो चौ रहा अगर किसी ने कहा लिखो चौ तो ओ का मांत्रा सुराह दे रहा है चौ तो चाप पर ओ का मांत्रा लिखेंगे फिर रहा लगा देंगे हो जाएगा चौ तो इस प्रकार से आप पढ़ना और लिखना सेख सकते हैं अगर वीडियो पसंद आये तो लाइक करिए और मिलते हैं किसी और वीडियो में तब ते के लिए धन्यवाद